हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel best study in Hindi पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि समकोण त्रिभुज में कर्ण का मान को कैसे निकाला जाता है। देखिए, अगर समकोण त्रिभुज में किसी भी एक भुजा का मान को निकालना होगा तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल आसान तरीका से निकाल सकते हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है लंब का मान, वह देखिए है बारह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लिखेंगे लंब बराबर बारह सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पर दिया हुआ है आधार का मान, यानी देखिए यहाँ पर लिखेंगे आधार बराबर यहाँ पर देखिए पाँच सेंटीमीटर। और आपको देखिए निकालना है कर्ण का मान। तो देखिए यहाँ पर कर्ण का मान कुछ भी नहीं है, तो इसका मान को आपको निकालना होगा। अब देखिए इसको निकालने के लिए आपको देखिए एक फार्मूला को याद रखना है। देखिए फार्मूला होता है कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग और प्लस में होता है आधार का वर्ग। यह फार्मूला को आपको याद रखना है। देखिए अगर आपको यह फार्मूला पता होगा तो आप समकोण त्रिभुज में किसी भी एक भुजा का मान को निकाल सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर कर्ण का मान को निकालना है तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो देखिए कर्ण के जगह पर यहाँ पर मानेंगे एक्स को और इसके घात में देखिए दो है। यहाँ पर देखिए है लंब का स्क्वायर, देखिए लंब का मान बारह है तो बारह को लिखेंगे और इसका स्क्वायर को लिखेंगे यहाँ पर। अब देखिए प्लस में है आधार का स्क्वायर, आधार का मान देखिए पाँच है, इसका स्क्वायर को लिखेंगे। अब देखिए इसको हल करने के लिए यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर, यहाँ पर देखिए बारह का स्क्वायर है, बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस। यहाँ पर देखिए पाँच का स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। अब देखिए आपको यहाँ पर एक सौ चौवालीस और पच्चीस को जोड़ना है, पाँच और चार को जोड़े यह होगा नौ, दो और चार को जोड़े यह होगा छः, और यहाँ पर देखिए एक है। आपको देखिए एक्स का मान को निकालना है तो यह जो स्क्वायर है इसको बराबर के उस पर भेजना होगा। देखिए स्क्वायर जो है बराबर के उस पर जाता है तो यह बन जाता है रूट, यानी देखिए रूट के अंदर एक सौ उनहत्तर को लिखेंगे। अब देखिए आपको एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल को निकालना है।
एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल होता है तेरह, यानी देखिए कर्ण का जो मान होगा वह हो जाएगा तेरह सेंटीमीटर। देखिए यह जो फार्मूला है यह पाइथागोरस प्रमेय होता है। तो देखिए इस फार्मूला की सहायता से अगर आपको लंब का मान निकालना होगा तो आपको लंब के जगह पर एक्स मानना होगा। तो देखिए इस तरह से आप समकोण त्रिभुज में किसी भी एक भुजा का मान को निकाल सकते हैं।